नमस्कार मैं हूँ शुबम सेटी और आप देख रहे हैं स्पोर्ट्स क्रेजी वैरेल न्यूज आज हम बात करेंगे ICC द्वारा की गई बोर्ड मीटिंग के ओपर ICC ने अपनी बोर्ड मीटिंग में क्या एलान किया और उसने अपने फ्यूचर टूर्णमेंट प्रोग्राम के बारे में क्या बताया जो कि अगले आठ साल तक खेला जाएगा 2024 से 2031 तक यानि कि 2024, 2025, 2026, 2027, 2028, 2039, 2030, 2031 जो कि अगले आठ साल तक खेला जाएगा और BCCIA द्वारा मांगी गई ICC से महलत एक महीने की तो क्या ICC ने उसे मंजूरी दी या नहीं दी उसमें सबसे पहले बात करते हैं 50 Overs World Cup के बारे में 50 Overs का जो World Cup है वो हर 4 साल में एक बार खेला जाता है जो कि 2024 से 2031 के बीच खेला जाएगा जो 2027 और 2031 में खेला जाएगा इसमें टोटल 14 टीम्स पाडिसिपेट करेंगी पहले इसमें 10 टीम्स खेली जाती थी बता दे कि हर 7-7 टीम का समूँ इसमें खेलेगा पाडिसिपेट करेगा और हर 3-3 का समूँ जीतने के बाद सूपर 6 में पहुंचेगा उसके बाद सेमी फाइनल और फाइनल होगा अब बात करते हैं T20 वर्ल डिकप की T20 वर्ल डिकप हर 2 साल में एक बार खेला जाता है इसमें भी 20 टीम्स होंगी अभी इसमें अभी के मुकाबले इसमें वर्ल सोलर टीम्स खेलती हैं जबकि 2024 से 2031 के खेले जाने वाले T20 में 20 टीम्स पाइट करेंगी इसमें हर 5-5 टीम्स के चार g recommended, smooth में जो खेलेंगे और हर smooth में से 2 teams होंगी जो super 8 में पहुँचेंगी उसके बाض semi final और final होगा अब बात करते हैं WTC की World test championship की World test championship जैसा कि आपको पता है 2021 में England में खेला जा रहा है New Zealand और इंडिया के बीच ये भी हर 2 साल में एक बार होता है अब 2024 से 2031 के वीच ये 2025, 2027, 2029 और 2031 में खेला जाएगा अब बात करते हैं इनके में टूनेमेंट की जो की है Champions Trophy जो की हर 4 साल में एक बार खेली जाती है आखरी Champions Trophy जो थी वो 2017 में खेली गई थी जिसके फाइनल में पाकिस्तान और भारत पहुचा था अब जो Champions Trophy है वो 2024 से 2031 के वीच में खेली जाएगी बता दें कि इसमें 10 चीम्स पार्टिसिपेट करेगी अब बात करते हैं ICC द्वारा किये गए पुरुष टूनेमेंट और महिला टूनेमेंट और अंडर 19 टूनेमेंट के बारे में ICC ने पहले ही वोमेंट टूनेमेंट को मंजूरी दे दी थी उसके आउजन को लेकर अब 2024 से 2031 के बीच खेले जाने वाले पुरुष महिला और अंडर 19 के बारे में उनोंने कहा है कि पुरुष टूनेमेंट जो है वो सब्टेंबर में खेला जाएगा और जबकि वोमेंट टूनेमेंट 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 जो है वो नवंबर में खेला जाएगा अब बात करते हैं ICC द्वारा की गई वर्चुल बोर्ड मीटिंगे बारे में जिसमें प्रेजिडेंट BCCI के प्रेजिडेंट सौरफ गांगुली और जय सचिफ शावी शामिल थे उन्हों में BCCI से 28 जून तक की महलत मांगी थी T20 विशुकव को भारत में कराने के लिए जिसे ICC ने मनजूरी दे दी है ICC ने BCCI को 28 जून तक की महलत दी है अपने फैसला सुनाने के उपर जिसमें BCCI जो है अगर भारत में T20 नहीं करा पाता है तो ICC जो है वो T20 को UAE में कराने का फैसला ले सकती है अगर आपको हमारी आद की जीन्स बसंद आई तो लाइक शेयर कमेंटर ना मत भूलिएगा और ऐसे ही मज़ेदार कबरों को देखने के लिए देखते रही है स्पोर्ट्स क्रेजिट अगर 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 अगर